नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं GTPL Hathway limited के बारे में, जिनके आज रिजल्ट जारी हुए हैं। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन पर क्लिक कर दें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देख लेते हैं रिजल्ट्स को। सबसे पहले आपको बता दें, ये जो रिजल्ट है वो कंसोलिडेटेड है, आंकड़े दिए गए हैं मिलियन में। अब हम बात कर लेते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की। तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिया गया है वो दिसंबर 20 क्वार्टर के रिजल्ट है। सेकंड नंबर पर जो कॉलम दिया गया है वो सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो है दिसंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट। तो बात करते हैं हम टोटल इनकम की। दिसंबर 20 क्वार्टर में इनकम थी 6,556 मिलियन की, सितंबर 21 क्वार्टर में ये हुई 6,052 मिलियन की और दिसंबर 21 क्वार्टर में टोटल इनकम रही 6,129 मिलियन की। तो दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें टोटल इनकम घटते हुए नजर आ रही है। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें टोटल इनकम में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं टोटल एक्सपेंसेस की, जो कि सबसे नीचे दिए गए हैं। दिसंबर 20 क्वार्टर में एक्सपेंसेस थे 5,800 मिलियन के, सितंबर 21 क्वार्टर में ये हुए 5,262 मिलियन के और दिसंबर 21 क्वार्टर में एक्सपेंसेस रहे 5,345 मिलियन के। तो दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें एक्सपेंसेस घटते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ पर हमें एक्सपेंसेस में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट के बारे में। तो देखेंगे हम सिक्स नंबर पॉइंट को, प्रॉफिट ऑब्लिक लॉस बिफोर टैक्स को। दिसंबर 20 क्वार्टर में सात सौ उनचास मिलियन के प्रॉफिट बिफोर टैक्स रहे। सितंबर 21 क्वार्टर में ये छह सौ बासठ मिलियन के हो गए और दिसंबर 21 क्वार्टर में सात सौ इक्यासी मिलियन के प्रॉफिट बिफोर टैक्स रहे। तो अगर हम दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर ईयर ऑन ईयर में देखें तो यहाँ पर हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ भी हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। तो अब हम बात कर लेते हैं कंपनी की नेट प्रॉफिट की। एट्थ नंबर पॉइंट दिया गया है net profit oblique loss for the period after tax. December 20 quarter में 523 मिलियन के नेट प्रॉफिट रहे, सितंबर 21 क्वार्टर में ये 504 मिलियन के हो गए और दिसंबर 21 क्वार्टर में 586 मिलियन के नेट प्रॉफिट रहे। तो दिसंबर 20 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर यानी कि ईयर ऑन ईयर में अगर हम देखते हैं तो हमें प्रॉफिट में 12% की वृद्धि ईयर ऑन ईयर में होते हुए दिखाई दे रही है प्रॉफिट में। अगर हम बात करते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर में यानी कि सितंबर 21 क्वार्टर से दिसंबर 21 क्वार्टर में, तो यहाँ हमें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में 16% की वृद्धि प्रॉफिट में होते हुए दिखाई दे रही है। तो अगर हम ओवरऑल रिजल्ट्स की बात करते हैं तो चाहे वो ईयर ऑन ईयर के प्रॉफिट हों या क्वार्टर ऑन क्वार्टर के प्रॉफिट हों, दोनों ही हमें बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। दोनों में ही हमें कंपनी का परफॉर्मेंस बेहतर होता हुआ दिखाई दे रहा है। धन्यवाद।